कि आपत हमारे समर्दगुरु सिधार ठोलिया जी जो कि आज अध्यात्मिक यूग में अध्यात्म सनातन धर्म के चमकते वे सितारे में हैं उनका आगमन हमारे राची में हो रहा है ग्यारख तारीक को एगारण अगस्त को बारा उनको तीन दिन का यहां पर प्रवास है एक ग मेंशन सेंटर है दरवंगावस में वहां पर गंटे का उनका टॉक है जो कि उसका विशय है ब्लिश्फुल निभिंग फॉर वर्क लाइफ बैलेंस मतलब आप अनंदित रह है कि अब कौन-कौन ऐसे ही तो नहीं कोई चीज हो जाता है तो उसको क्या माध्यम है कितने रास्ते हैं उस तरह के जाने के लिए वह उसको डिटेल रूप से 12 और 13 दो दिन को सेंटर इसका सेंटर माइन प्लारिंग रिजाइन यानि सीम पीडियाई गौन्वाना प्लेस में सब्सक्राइब कर एक तो हमारे जाहर कंट के बहुत लोग आ रहे हैं उपर से देश के बहुत सरज जगह से जिसे मौनिया की पंजाब से हरियाना से फिर आप च्छतिसगर से और बिहार इसे जितने हमारे इभन जमूर कस्वीर से जमूर से भी लोग आ रहे हैं तो काफी लोग आएंगे बहुत बार प्रोग्राम को चुका है यह एक्चुली इसको हम लोग ब्लिस्पुल लिविंग बोलते हैं अनद प्रज्या यह पहले हमारे प्रोग्राम है अब पहुत सारह में हैं जिसे आपको आत्म ज्ण और कैसे होता है ग््म भक्ति योग बहुत सारे चीजस में तो अभी सुरुआत है यहां पर जो कि सभी लोग के यह आपन है कोफी भ्यक्ति इसको आ सकता है रेजिट्रेशन कराय करके का मेरा अच्छा मैं मेरा ना मजय कुमार सिंग है मैं भारत भारत को किनलों को लिंटेट का भूदपुर सीमडी रहा हूं और अभी इंडियन इस्ट आफ योगा एन मनेजमेंट है जो कि गुर्दियों क जो उसोधारा उसका एक अपसूट है उसका मैं डिरेक्टर हूं तो अभी वही इंडियन इस्ट योगा एन मनेजमेंट का डिरेक्टर पत्रकार हूं आज के युग में लोग बहुत परिशान रह रहा है आए दिन आप देखते हैं कल भी नितिन देसाई इतना बड़ा फिल्म सेट अप बनाने वाला भी सुसाइट कर लिया दस दिन पहले पंदरा दिन पहले आप देखें होंगे कि खवर में एकदम प्रमुक्ता से चपा कि जनाची का एक युवक जो कि किसी आईटी कंपनी में पूना में काम करता था ग्यारा तल्ले से फुद गया आज हमारे देश में लोग इतने अधिक परिशान हैं पनाव में हैं डिप्रेशन एंजाइटी की परिशानी बढ़ रही है क्योंकि लाइफ में चैलेंग अधिक बढ़ते जा रहा है इसी को गौतम बुद्ध कहते हैं जीवन दुख है और जब दुख है तो उसका कुछ निवारन होगा हमारे परमगुरोशों कहते हैं कि उसका कुछ सल्यूशन तो होगा और सल्यूशन के रूप में आनंद प्रग्या कारिक्रम है हमारे समर्थ गुरु सिधार्त वालियाजी राची में इस तरह का उपन प्रोग्राम 2017 के बाद पहली बार हो रहा है छे साल बाद हो रहा है जो कि यह 11 तारिकों दर्भंगा हाउस के प्रविंशन सेंटर में है यह फ्री प्रोग्राम है कोई भी विक्ति आ सकते हैं जो अपने जीवन को और लाइ चाहे प्रोफेशनल हो चाहे कोई रिटाइड हो हर वेक्ति आज तनाव से भड़ा हुआ है हमारे देश में सबसे अधिक जो दवाई बीक रही है न वो अनिद्रा की बीक रही है बीपी का यह सब लाइफ स्टाइल की बीमारी है और 90% मेडिकल साइंस के में में प्रूफ हो समझ पैदा करते हैं तो हमारा जीवन बेहतर होना शुरू हो जाता है तो मैं आप सबों को इस चैनल के माधियम से निमंत्रन देना चाह रहा हूं आप अपने जीवन में खुसाल होना चाहते हैं आनंदित होना चाहते हैं तो यह प्रोग्लाम आपके लिए मैं आचार्य अम्रेश हूं एक मुटिवेशनल स्पीकर हूं और इस अंस्था में उश्वधारा में पूरी जहारखंड का मैं कॉडिनेटर हूं और इंटरनेशनल में प्रोमोशनल कॉडिनेटर हूं